अस्सलाम वालेकुम, आज डेट है थर्ड ऑफ जनवरी और आज हम बात करने जा रहे हैं ORIENTAL TRIMEX लिमिटेड के SEPTEMBER के क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में। जी हाँ, SEPTEMBER का क्वार्टरली रिजल्ट रिसेंटली कंपनी ने अनाउंस किया है और इस वीडियो में हम जानेंगे कि कंपनी ने अपने SEPTEMBER के क्वार्टरली रिजल्ट में कैसा परफॉर्म किया है। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार अगर चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इन फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। Oriental okay ORIENTAL TRIMEX LIMITED 12.85 रुपीज़ पर ये कंपनी अभी ट्रेड कर रही है और आज की डेट में 17% का पॉजिटिव रिटर्न इस कंपनी ने दिखाया है। वहीं अगर हम बात करें एक हफ्ते का चार्ट पैटर्न, तो एक हफ्ते का चार्ट पैटर्न देख सकते हैं 7.25% का पॉजिटिव रिटर्न है। एक महीने का ग्राफ देखें तो 18% का है और एक साल की बात करें 2% का नेगेटिव ग्रोथ है। पाँच साल की अगर बात करें तो 62% का पॉजिटिव रिटर्न है। वहीं अगर मैक्सिमम में जाएं तो मैक्सिमम में देख सकते हैं 63% का नेगेटिव ग्रोथ है। तो काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल है ये स्टॉक। देखिए एक टाइम हुआ करता था जब ये स्टॉक कहाँ तक पहुँच गया था, 30-35 रुपये पे पहुँच गया था और उसके बाद जो गिरावट हुई तो 2 रुपये में भी पहुँच गया था। तो इस तरीके से देख सकते हैं वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है। सीमेंट कंपनी है, मटेरियल बनाती है ये कंपनी, स्मॉल कैप कंपनी है, 30 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है और स्टॉक अभी 2762 पर रैंक कर रहा है। वहीं अगर हम बात करें कंपनी प्रोफाइल की, तो कंपनी प्रोफाइल एक बार देख लेते हैं। तो कंपनी प्रोफाइल आप देख सकते हैं, ORIENTAL TRIMEX LIMITED is a marble processing company that offers flooring product. तो कुछ इस तरीके से वेबसाइट है, तो फ्लोरिंग प्रोडक्ट बनाती है कंपनी। देखिए क्या क्या किस किस सेगमेंट में काम करती है, मार्बल, ट्रेवर्टाइन और ओनिक्स। तो ट्रेवर्टाइन देख लेते हैं क्या है ये। तो देख सकते हैं कि जो टाइल्स होती है वो इस टाइप की टाइल्स ये है इनके प्रोडक्ट। मार्बल में देखिए अलग-अलग सीरीज़ के मार्बल हैं। और एक बार ये देख लेते हैं क्या है, ओनिक्स। तो ये इस तरीके के जो आते हैं टाइल्स, इसे बोलते हैं ओनिक्स। तो मेनली जो है मार्बल का और टाइल्स का काम करती है कंपनी। अब बात कर लेते हैं वैल्यूएशन की। तो सेक्टर का प्राइस टू अर्निंग रेशियो 24.12 है, वहीं इस कंपनी का प्राइस टू अर्निंग रेशियो माइनस सेवन पॉइंट सेवन एट है। सेक्टर का प्राइस टू बुक वैल्यू 3.10 है, वहीं इस कंपनी का प्राइस टू बुक रेशियो 0.40 है। वहीं अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न हम देख लेते हैं एक बार।
तो देख सकते हैं प्रमोटर के पास 28 परसेंट की होल्डिंग है, वहीं म्यूचुअल फंड के पास कोई होल्डिंग नहीं है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास 0.35 परसेंट की होल्डिंग है, फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास 11 परसेंट की होल्डिंग है और रिटेल एंड अदर के पास 60 परसेंट की होल्डिंग है। तो इस तरीके से देख सकते हैं ये कुछ शेयर होल्डिंग पैटर्न है इनका। अब बात कर लेते हैं इनके रिजल्ट की। तो according to screener dot in Oriental Trimex limited का हम क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे, देन पॉजिटिव पॉइंट और नेगेटिव पॉइंट देखेंगे और देन हम लास्ट में देखेंगे इंट्रिंसिक वैल्यू। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, कंप्लीट वीडियो देखिएगा ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो देखते हैं क्वार्टरली रिजल्ट हम इनका। तो आप देख सकते हैं जून क्वार्टर में जो इनका रेवेन्यू 0.82 यानी 82 लाख रुपीस का जो रेवेन्यू था वो SEPTEMBER क्वार्टर में बढ़कर हो गया है 5 करोड़ रुपीस का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 46 लाख का नुकसान था जो कि बढ़कर हो गया 66 लाख का नुकसान। अगर बात करें नेट प्रॉफिट के, 2 करोड़ रुपीस का जो इनका नेट प्रॉफिट था वो 1 करोड़ रुपीस के नेट, नेट प्रॉफिट का लॉस हुआ है SEPTEMBER क्वार्टर में, यानी कि नेट प्रॉफिट में 2 करोड़ का नुकसान हुआ था इनको जून क्वार्टर में, और इस बार 1 करोड़ का नुकसान हुआ है, तो नुकसान थोड़ा सा कम हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले जो है ये क्वार्टर थोड़ा सा बेहतर रहा है, इसका रेवेन्यू भी बढ़ा है और नेट प्रॉफिट में भी कम नुकसान हुआ है। हालांकि फ़ायदा अभी भी प्रॉफिट नहीं कमा पा रही है कंपनी, लेकिन नुकसान थोड़ा सा कम किया है कंपनी ने। वहीं अगर हम बात करें मार्केट कॉम्पिटिटर कौन है इनके, मार्केट कॉम्पिटिटर देख सकते हैं Gujarat gas, F P Fintech, Indian energy exchange, C D S L, Century plyboard, CAMS services और नेटवर्क 18 मीडिया। तो ये इनके मार्केट कॉम्पिटिटर हैं अभी मार्केट में। वहीं बात करें अगर पॉजिटिव पॉइंट और नेगेटिव पॉइंट की, तो पॉजिटिव पॉइंट क्या क्या है? पॉजिटिव पॉइंट ये है कि कंपनी ने अपने कर्ज को कम किया है और साथ ही साथ जो है कंपनी डेट फ्री भी है, यानी कर्ज मुक्त है। और तीसरा क्या है कि ये स्टॉक भी 0.49 टाइम से अपने बुक वैल्यू पर, जो कि काफ़ी सस्ती वैल्यूएशन है। नेगेटिव पॉइंट की बात कर लेते हैं, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो काफ़ी लो है कंपनी का। वहीं कंपनी का जो 5 साल का अगर आप सेल्स ग्रोथ देखेंगे तो वो काफ़ी ख़राब रही है। प्रमोटर की होल्डिंग बहुत ही ज़्यादा कम है, 28% है सिर्फ, कम से कम 50% की होल्डिंग होनी चाहिए। रिटर्न ऑन इक्विटी भी काफ़ी ख़राब जनरेट किया है 3 साल में। वहीं अगर बात करें डेप्टर डेज काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज है कंपनी का और बोरोइंग भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है कंपनी की। तो ये सारी चीज़ें क्या है, निगेटिव पॉइंट्स हैं। अब बात कर लेते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू की। तो according to ticker tape dot in Oriental Trimex limited का जो इंट्रिंसिक वैल्यू है वो अभी सही नहीं है, सफिशिएंट डेटा अवेलेबल नहीं है। रिटर्न वर्सेस एफडी की बात करें तो एफडी से अच्छा रिटर्न इसने नहीं दिया हिस्टोरिकली। डिविडेंड की भी कुछ खास हिस्ट्री नहीं है। एंट्री पॉइंट के लिहाज से ये स्टॉक अभी ओवरबॉट जोन में नहीं है, लेकिन इस स्टॉक पर अभी एक रेड फ्लैग अवेलेबल है और रीज़न है कि ये स्टॉक अभी एएसएम लिस्ट पर लिस्टेड है, तो थोड़ा सा सतर्क रहिएगा।
ये स्टॉक जो है एएसएम लिस्ट पर लिस्टेड है। तो ये थी मेरी वीडियो ORIENTAL TRIMEX लिमिटेड के SEPTEMBER के क्वार्टरली रिजल्ट के ऊपर। वीडियो में मैंने पॉजिटिव पॉइंट भी बता दिया और निगेटिव पॉइंट भी बता दिया है। तो अब ये आपका डिसाइड डिसीजन होना चाहिए कि आपको इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है। तो वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। थोड़ी सी भी अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार अगर चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इन फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़, जय हिंद।